ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। ये राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। भगवान की कृपा से इनकी सभी मनोकामनाएँ पूरी होंगी। धन बढ़ेगा, सुख और समृद्धि बढ़ेगी। साथ ही आपको विशेष रूप से ध्यान देना है कि जो उपाय मैं आपको बताऊँ, वह उपाय भी आपको करना है। इससे आपके हर कार्य सिद्ध होंगे। दोस्तों, साल 2023 नया जो साल है, वह नौ राशियों के लिए बहुत ही भाग्यशाली है। यानी नौ राशियाँ इस साल में बहुत, इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। धन प्राप्ति में व नौकरी में, पारिवारिक सुख में इनका योग बहुत ही अच्छा रहेगा। साथ ही पुत्र प्राप्ति के योग भी बनेंगे। आने वाला समय आपके लिए बेहद ही खुशियाँ लेकर के आने वाला है। धन बढ़ेगा, सुख और समृद्धि बढ़ेगी, साथ ही व्यापारिक क्षेत्र का दायरा भी आपका बढ़ेगा। प्रतिदिन आपको भगवान सूर्यदेव को अर्घ देना है और साथ ही भगवान शिव का अभिषेक करना है। भगवान विष्णु का पूजन भी करें और प्रत्येक शनिवार को शनिदेव का तेल से अभिषेक करें। इससे आपकी हर मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। शनिदेव बहुत ही अच्छी स्थिति में रहने वाले हैं। साथ ही देवगुरु बृहस्पति की कृपा से आपके कार्य बनने शुरू हो जाएँगे। सबसे पहली जो राशि है वह है मेष राशि, जो बहुत ही भाग्यशाली रहेगी। दूसरी राशि है वृषभ राशि, जिसका योग बहुत ही अच्छा है। तीसरी जो राशि है वह है कर्क राशि। चौथी जो राशि है वह है सिंह राशि। पांचवी जो राशि है वह तुला राशि। छठवीं जो राशि है वह है वृश्चिक राशि। सातवीं जो राशि है वह धनु राशि। आठवीं राशि है कुंभ राशि और नौवीं जो राशि है वह है मीन राशि। ये राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। देखो, प्रतिदिन आपको क्या करना है, एक तांबे का लोटा घर में रख लेना है। एक तांबे का लोटा ला करके रख लें और प्रतिदिन इस लोटे में थोड़ी सी शक्कर मिलाएँ और जल मिलाएँ और चावल मिलाएँ। इस लोटे के जल से भगवान सूर्य देव को अर्घ देना है। उसके बाद में प्रत्येक शनिवार को शनिदेव के सामने सरसों के तेल का दीपक जलाएँगे और थोड़े से तिल और गुड़ शनिदेव को अर्पण करेंगे। प्रतिदिन तांबे के लोटे में जल भर के उसमें इकतीस चावल के दाने या ग्यारह चावल के दाने डालें और साथ ही उसमें आप सफ़ेद पुष्प डालें, गाय और गाय का दूध डालें। इससे भगवान शिव का अभिषेक करें और भगवान शिव के सामने चौमुखी दीपक जलाना प्रारंभ कर दें। इससे आने वाले समय में आपको विशेष लाभ मिलेगा और जो भी आपके मन में इच्छा है वह आपकी इच्छा पूरी होगी। प्रत्येक सोमवार की सोमवार को दो बेलपत्र और दो समी पत्र भगवान को चढ़ाना प्रारंभ कर दीजिए।
अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपको अवश्य लाभ मिलेगा और आपकी मनोकामना पूरी होगी। आने वाला समय बेहद ही खुशियाँ लेकर के आने वाला है। पूरा साल इन राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। धन बढ़ेगा, साथ ही मान सम्मान बढ़ेगा। अगर आप कोई बिज़नेस करना चाह रहे हैं, व्यापारिक क्षेत्र में अपनी किस्मत आजमाना चाह रहे हैं या कहीं इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो आज के हिसाब से, आज इस साल के राशिफल के हिसाब से इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। भगवान आपकी हर मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरी करेंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखें। आपकी हर मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। ओम नमः शिवाय।